हाई गाईज, मैं हूँ समीता, वल्कम टो माई होबीज हेलो फ्रेंड्स, आपको थम्नेल देखकर पता चल ही गया होगा कि आज मैं किसका रिव्यू करने वाली हूँ वैसे आप सबको पता ही होगा कि फ्लिपकार्ट पर आजकार सेल चल रही है तो आप उसमें से बहुत ही अच्छी क्वालिटी की और बहुत ही एपटबल प्रैज में चीजें ग्रेब कर सकते हैं तो आज मैं आपको फ्लिपकार्ट से लिए हुए एक हैंडबेग और एक फुट्वेर का रिव्यू करने वाली हूँ अगर आपको वीडियो थोड़ा सा भी पसंद आए अच्छा लगए हैल्फू लगए तो एक लाइक जरूर कर दीजिएगा इसके हमें मोटिवेशन लीती है और फ्रेंड्स और फेमिली को शेयर भी कर दीजिएगा तो सबसे पहले में आपको हैंड बेक दिखा देती हूँ यह देखिया यह कुछ अच्छी तरह से इस तरह के पेकेजिंग में आया था और इसके अंदर भी आप देख सकते हैं अच्छी तरह से बबल रेप होकर आया था तो इस तरह से इसकी packaging बहुत ही अच्छी वाली थी बहुत ही अच्छी तरीके से ये पेखो के आया था आप देख सकते हैं क्योंकि ये बहुत से बड़ी size है इसलिए उन लोगों को packing में इस तरह से यहां से fold करना पड़ा जो fold आप अंदर से हाट से press करेंगे तो वो ठीक हो जाएगा ये देखिए इस तरह से ठीक हो जाता है अब मैं आपको करीब से दिखा देती हूँ ये देखिए इसके काराण नीचे से base को protection भी अच्छी तरह से मिल जाता है ये दियाना कोर ब्रांट से है तो आप इसका logo भी यहाँ पर देख सकते हैं ये बहुत ही trustable ब्रांट है और सभी finishing बहुत ही अच्छी तरह से की हुई है आपको इसका take भी इसके साथ मिल जाता है आप देख सकते हैं नीचे से भी बहुत अच्छी तरह से finishing की हुई है और उपर की साइड से भी आप सब जगा देख सकते हैं बहुत ही अच्छी तरह से इसकी finishing की हुई है इसकी price 3999 हैं लेकिन sell के वागत ये up and down होती रहती है बिग बिलियन sell में ये मुझे सिर्क 674 रुपे में मिला है जो बहुत ही affordable price है इस price में इस brand का इतना बड़ा handbag मिलना बहुत ही मुश्किल है इसके back side में भी इस तरह से zip lock pocket दिया हुआ है इसके उपर की side में भी zip lock है और अंदर की में बात करूँ तो इस तरह से दो छोटे छोटे pocket दिये हुए है आप देख सकते हैं इसमें आप mobile वज़रत रख सकते हैं और दूसरी तरब भी इस तरह से zip lock pocket दिया हुआ है अंदर के lining के material की बात करूँ तो इहां ने बहुत ही अच्छी quality का lining दिया हुआ है और इसके साथ आपको sling के लिए एक strip भी दी जाती है लेकिन strip का color maroon दिया हुआ है जो की brush red है और अंदर की detailing black है तो ये maroon किसी भी तरह से इसको suit नहीं करता वैसे quality wise बहुत ही अच्छा है शायद गलती से गलत color धेश दिया है strip के लिए दोनों side इस तरह से hook दिये हुए है इसके width की में बात करूँ तो यहां से यहां तक 32 से मी है और height भी 32 से मी ही है उसमें height 16 से में लिखी है जो बलकुल ही गलत है यह बहुत ही बड़ी size का है इसके material की बात करूँ तो यह cool material है लेकिन बहुत ही अच्छे वाला अच्छी quality का material है तो overall यह purse बहुत ही अच्छा है तो जिनको छोटी बोटी shopping के वक बड़े handbag लेना पसंद है उसके लिए यह काफी जैदा अच्छा है या फिर खास करके उन लोगों के लिए यह बहुत ही अच्छा वाला पीच है जिनके छोटे बच्चे हैं और उनको handbag बड़ी चाहिए तो इसके लिए यह काफी अच्छा है अगर यह आपको 845 में भी मिले तो भी यह वर्थिट है या फिर आप इसे विश्लिस्ट में रख लीजिए जब प्राइस कम हो तब आप इसको पचेस कर लीजिएगा मेरी तरफ से यह मस्ट बाई है अब मैं आपको फुटवेर दिखा देती हूँ आप इसका बोक्स देख लीजिए कुछ अच्छी तरह से बोक्स नहीं आया था इस तरह से चारो और से थोड़ा दप गया है लेकिन अंदर से पेकिंग अच्छा आया है आप देख सकते हैं अच्छी तरह से दोनों सेपरेट पेट किये हुए थे और अंदर भी पेकिंग के लिए कागज रखा हुआ था इसकी हील अंदर दो इंच बताए गई है जो दो इंच ही है इसका मटिरियाल श्यूट है काइंड ओफ वेलवेट टेप का आप इसको वेलवेट भी बोल सकते हैं यह सपाटोस ब्रांड के है और आप देख सकते हैं इसकी फिनिशिंग बहुत ही अच्छी तरीके से की हुई है 4 ओर से बहुत ही अच्छी वाली फिनिशिंग है वैसे तो इसकी प्राइस 999 रुपे हैं लेकिन बेक बिलियन सेल में मैंने इसे सिर्फ 426 रुपे में पर्चेश की हैं यह पहनने पर बहुत ही अच्छे लगते हैं आप साइट पे देख सकते हैं पिक्चर मैंने अटेज करती हैं आप देख लीजिए पहनने पर बहुत ही अच्छे लगते हैं लेकिन मेरे साथ एक प्रोग्लेम हो गई है मैंने इसे साथ नंबर में मंगवाया था लेकिन ये मुझे 10 नंबर का रिसीव हुआ है जो मुझे बहुत ही बड़ी साइज लग रही है जो मुझे एक्सचेंज करानी पड़ेगी इसके साइट में भी यहाँ पर हलका सा स्पंज जैसा मतिरियल डाला हुआ है जिससे आपको पहनने पर बिल्कुल भी चुगेगा नहीं अगर आपको मेरा यह वीडियो थोड़ा सा भी ओनेस्ट लगा है तो मेरे वीडियो को लाइक एंड शेयर चेहर कर दीजिएगा और मेरे और भी वीडियो देखने के लिए मेरी चैनल को सब्सक्राइब कर दो और पास वाले बेल आइकन को भी क्लिक कर दो ताकि मेरे लेटिस्ट वीडियो की नॉटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले आपको अगर इन दोनों में से कोई भी चीज़ परचेस करनी हो तो मैं दोनों की लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेंशन कर दूँगी आप एक बाद चेक कर लेजिएगा तो फिर मिलते हैं एक ओनेस्ट रिव्यू के साथ तिल देन बाई टेक कर थेंक्स पर वोचिंग